नमस्कार दोस्तों, Help Video Hindi में आपका स्वागत है। दोस्तों, अभी तक आपने हमारे Help Video Hindi channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और पास बेल आइकन को दबा दें, जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो मिलती रहे। तो जैसा कि आप सभी को मालूम है कि 31 दिसंबर तक pension satyapan का कार्य किया जा रहा है, जिस जो भी लोग यदि पेंशन, सामाजिक सुरक्षा पेंशन आ रही है तो आप अपना वेरिफिकेशन करवाना अनिवार्य है। तो इसके चलिए सरकार द्वारा Rajssp मोबाइल ऐप भी लॉन्च किया है, जिसके ज़रिए भी आप पेंशन का सत्यापन कर सकते हैं। emitra ऐप के ज़रिए भी कर सकते हैं, emitra प्लस मशीन के के ज़रिए भी आप पेंशन का सत्यापन कर सकते हैं। लेकिन एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम अभी आ रही है कि किन्हीं किन्हीं लोगों का pension satyapan में जब भी आप नंबर डालते हैं तो इनवैलिड एप्लीकेशन नंबर से आ रहा है, यानी कि आपका जो एप्लीकेशन संख्या डाल रहे हैं, पेंशन पीपीओ नंबर डाल रहे हैं, वो इनवैलिड बताया जा रहा है। तो ये क्यों इनवैलिड बताया जा रहा है और इसके लिए आपको क्या करना होगा, इन सब के बारे में आज इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी मिलेगी। जैसा कि आप सभी को पता है कि Jan Aadhar के जरिए pension satyapan का कार्य हो रहा है। जो भी जिन व्यक्तियों के Jan Aadhar में उम्र यदि आपकी कम हो रही है, उन सभी की पेंशनें फिलहाल सरकार द्वारा बंद कर दी गई हैं। यदि आपने Jan Aadhar केवाईसी करवाया है या नहीं करवाया है, फिर भी आपकी ये पेंशनें बंद कर दी गई हैं। तो जैसा कि मैं आपको एक पीपीओ के जरिए आपको दिखा देता हूं, तो यहाँ पर देखिए क्लियर लिखा हुआ है not in Jan Aadhaar age criteria, यानी कि Jan Aadhar कार्ड के अंदर आपकी उम्र पूरी नहीं है। तो ये पेंशन आपको लास्ट पेमेंट भी यहाँ पर दिखाई दे देगा कि लास्ट पेमेंट भी नवंबर 2023 को हुआ है, लेकिन दिसंबर जैसे ही लगा है और इस पेंशन को बंद कर दिया गया है। यहाँ पर कैंसिलेड एप्लीकेशन आ चुका है कि इसे पूरी तरह से बंद कर दिया गया है। तो जैसे ही दिसंबर 2023 के इसकी वेरिफिकेशन की वैलिडिटी खत्म होते ही इस पेंशन को रिजेक्टेड में कर दिया गया है। तो अब इनकी केस में इनकी आया जो उम्र है वो Jan Aadhar में ई केवाईसी नहीं करने की वजह से पहले कम थी, अब इनकी उम्र आधार में तो पूरी है, लेकिन Jan Aadhar में अभी केवाईसी की है, तो अभी उनकी Jan Aadhar में भी उम्र पूरी हो चुकी है, लेकिन पेंशन का आवेदन निरस्त हो चुका है। तो इसके लिए इन्हें नया एक आवेदन करना होगा पेंशन का, और फिर वापस इन्हें तहसील में जाकर अपने दस्तावेज देने होंगे। जो नया आवेदन पेंशन का करेंगे वो भी जमा करवाना होगा, उसके बाद में इनकी पेंशन आना शुरू होगी। तो इस प्रकार यदि आपके भी कोई इनवैलिड एप्लीकेशन बताया जा रहा है तो आपको यही प्रोसेस वापस करना होगा। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।